आज हम बनाने वाले हैं chole bhature, जिसमें कि हम वो सारे टिप और ट्रिक्स और सीक्रेट खोलने वाले हैं जो कि हलवाई और रेस्टोरेंट और होटल वाले यूज़ करते हैं। उसके लिए आपको वीडियो को देखना पड़ेगा पूरा, फिर आपके भटूरे बनेंगे एकदम गोलम गोल और छोले बनेंगे देखिए मुंह में पानी ला देने वाले, और जो होंगे खाने में बहुत ही टेस्टी और बनने में बहुत ही आसान। उसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friend, Shanvi's kitchen world में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं chole bhature. उसके लिए हमें ले लेना है ये छोले। मैंने दो कटोरी छोले लिए हैं। आप चाहें तो इसको रात को भिगो कर रखिए, पर कभी ऐसा होता है हमें बहुत जल्दी है तो उसके लिए भी हमारे पास एक ख़ास ट्रिक है। तो आपको क्या करना है, छोले को दो तीन बार बढ़िया से उबालेंगे, फिर तीन से चार घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। इससे कि आपके छोले बहुत फटाफट से पक जाएंगे जब आप इनको उबालेंगे और ये कच्चे भी नहीं रहेंगे। तो मैंने इनको तीन चार घंटे के लिए छोड़ दिया है उबाल कर। अभी हमें क्या करना है, कुकर ले लेना है और कुकर में हम हमारे छोले डाल देंगे और उसके बाद हमें पानी इसमें इतना रखना है कि हमारे छोले अच्छे से डूब जाएं। और टेस्ट और फ्लेवर के लिए हम इसमें थोड़े से गरम मसाले डाल देंगे खड़े, जिसमें थोड़ी सी हमें क्या करना है, दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और खड़ी इलायची डाल देंगे, स्टार फूल, काली मिर्च, जिससे कि थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा और फ्लेवर भी गरम मसालों का हमारे छोलों में आ जाएगा। उसके बाद एक ख़ास चीज़ जो हमारे छोलों को गलाएगी वो है मीठा सोडा। आधा चम्मच मीठा सोडा डालकर तीन से चार सीटी लेंगे। अभी हम कर लेते हैं भटूरे की तैयारी। उसके लिए हमें एक कटोरी सूजी लेना है और उसमें पानी डालकर इसको भिगो देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। जब तक ये भीग रही है तब तक हम एक बड़ी परात ले लेते हैं। उसमें मैंने चार से पाँच कटोरी मैदा लिया है, एक किलो के करीब। इससे हम दस लोगों के लिए भटूरे बनाएंगे। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने सूजी भिगो कर रखी थी उसे इसमें डालेंगे। हलवाई यही वाला सीक्रेट यूज़ करते हैं जिससे कि उनके भटूरे बनते हैं एकदम फूले फूले। सूजी क्या है, सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगी। साथ में डेढ़ चम्मच नमक और चार चम्मच मैं डाल रही हूँ चीनी, जिससे हमारे जो भटूरे हैं वो बहुत ही टेस्टी और बनेंगे गुब्बारे की तरह। अभी हमें क्या करना है, सूजी को और नमक और चीनी को हाथों से बढ़िया से मिक्स करना है। इसमें ना जब भी आप भटूरे बनाएं इसमें डो का बहुत बड़ा रोल होता है। जितना बढ़िया डो लगेगा ना उतने अच्छे भटूरे बनेंगे। साथ ही में मैंने ले लिया है एक कटोरी भरकर दही। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा दही डालते जाएंगे और इसको बढ़िया से मिक्स करते जाएंगे। भटूरे बनाना बहुत आसान है, बस इसमें कुछ खास बातों का ध्यान रखना पड़ता है। कई बार होता है हमारे भटूरे बनते नहीं हैं ठीक से, तो बस इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके भटूरे बहुत बढ़िया बनेंगे। मैं थोड़ा-थोड़ा करके एक कटोरी दही डाल करके इसको बढ़िया से मिक्स कर लूँगी। फिर बारी आती है पानी की, तो पानी भी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसका जो डो बनेगा वो थोड़ा हार्ड ही बनाएंगे पहले हम। उसके बाद हम इसको पीट पीट कर ठोक ठोक कर बढ़िया से सॉफ्ट डो बनाएंगे।
तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको बढ़िया से मिक्स कर लिया है और बस आपको इसको मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा गूँथना नहीं है। बस थोड़ा करके पानी डालिए और बढ़िया बढ़िया से मिक्स करते जाइए। फ्रेंड्स, आप इनको बना करके ज़रूर देखिएगा। बस आप इनको ख़ास टिप और जो ट्रिक्स मैं बता रही हूँ उनका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अभी मैंने पानी डाल करके पूड़ी के जैसा इसका डो बना लिया है। अब हम चलते हैं इसकी पिटाई की तरफ। तो अभी ये देखिए हमारे डो में बिल्कुल भी लचक नहीं है और ये टूट रहा है। तो हमें क्या करना है, इसमें लचक लेके आनी है। उसके लिए हमें इसको पाँच से सात मिनट तक बढ़िया से मसलना पड़ेगा, ठोक पीट कर इसकी पिटाई करनी पड़ेगी। जितना अच्छे से आप इसको पीटेंगे ना, आपके भटूरे उतने ही ज़्यादा बलून की तरह फूले फूले बनेंगे। हलवाई भी इसी ट्रिक का यूज़ करते हैं जिससे कि उनके भटूरे तेल में डालते ही एकदम से गुब्बारे की तरह फूल जाते हैं। तो बस आपको इसको पाँच से सात मिनट के लिए बहुत अच्छे से पीटना है, बहुत अच्छे से मसलना है जिससे कि इसमें लचक आ जाए। अभी भी इसमें लचक नहीं आई है तो हमें क्या करना है, बस इसको और पीटना है। ये देखिए पाँच से सात मिनट के बाद मेरा डो अच्छे से जुड़ गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल और दो चम्मच ऑयल डालने के बाद फिर से हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसमें कोई सोडा या इनो का यूज़ नहीं करेंगे। बिना सोडा और बिना इनो के ही हमारे जो भटूरे हैं वो बनेंगे हलवाई और होटल जैसे बढ़िया गोल मटोल और एकदम सॉफ्ट जालीदार। तो बस दो से तीन मिनट ऑयल लगाने के बाद अभी हमें क्या करना है, इसको इकट्ठा करके इसमें ऊपर से एक दो चम्मच डालेंगे ऑयल और इसको हम रख देंगे रेस्ट के लिए। वैसे तो पाँच से छः घंटे अगर आप रेस्ट पर रखेंगे तो बहुत अच्छा है, पर आपके पास बहुत कम टाइम है, आपको जल्दी जल्दी में भटूरे बनाने हैं जैसे कि मैं बना रही हूँ। हम इसको बीस मिनट के लिए बढ़िया से ढककर रख देंगे। जब तक हमारा डो हो रहा है हम देख लेते हैं हमारे छोले। मैंने दो तीन आलू भी इसमें डाल दिए थे छोले के साथ, जिससे कि हमारी ग्रेवी होटल और हलवाई स्टाइल बढ़िया थिक बनेगी। तो अभी मैं आलू निकाल ले रही हूँ और उसके बाद जो हमने देखिए सोडा डाला था उससे हमारे छोले बहुत बढ़िया से पक गए हैं। बस ऐसे ही हमें छोले पकाना है परफेक्ट छोले के लिए, बढ़िया से मैश हो जाना चाहिए जिससे कि हमारे छोले जो बनेंगे वो मुंह में घुल जाने वाले सॉफ्ट बनेंगे और इसमें ग्रेवी भी बढ़िया थिकनेस आ जाती है। मैं खड़े गरम मसाले निकाल लूँगी। अभी हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। उसके लिए मैंने दो बड़ी साइज़ की प्याज ली है, एक पूरा लहसुन ले लिया है, आप चाहें तो अदरक डालिए, और दो ले लिए हैं हरी मिर्च और तीन टमाटर। इनको सबको बढ़िया से हमें काटना है, धोना है और उसके बाद हमें इसका बना लेना है फाइन पेस्ट। जो ग्रेवी हम बनाने वाले हैं वो लहसुन प्याज के पेस्ट से बनाएंगे तो वो बढ़िया उसमें एक टेक्सचर आ जाता है और अच्छी सी थिक बनती है। ये प्याज लहसुन और मिर्च का पहले मैं पेस्ट बना लूँगी और उसके बाद हमें क्या करना है, हम बना लेंगे टमाटर का भी पेस्ट। देखिए बढ़िया सा पेस्ट बन गया है, बहुत बारीक भी नहीं करना है और बहुत दरदरा भी नहीं रखना है। फिर हम क्या करेंगे, टमाटर लेंगे और इसमें हम डाल देने वाले हैं एक मुट्ठी भरकर मूंगफली। आप जब भी होटल में छोले खाते होंगे उसमें एक सॉफ्टनेस होती है, एक थिकनेस होती है, वो इसी के कारण होती है। तो बस मूंगफली डालकर हम पीस लेंगे। अभी हमें क्या करना है, हम चलते हैं बघार की तरफ। अभी हमारा तो भटूरे का डो जब तक रेस्ट कर रहा है तब तक हम छोले बघार लेते हैं। तो बस दो बड़े चम्मच भरकर हम तेल डाल देंगे और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो एक तेज पत्ता को मैंने तोड़ कर डाला है। साथ ही में मैं डाल दूंगी एक चम्मच ज़ीरा और जैसे ही हमारा ज़ीरा गर्म होने लग जाएगा तो हमें डाल देना है हमारा लहसुन प्याज वाला पेस्ट। जब भी आप ग्रेवी बनाएं किसी भी सब्जी की, आपको ध्यान रखना है कि आपको ग्रेवी को बढ़िया धीमी आंच पर पकाना है। जितनी धीमी आंच पर जितने आराम से आप इसको पकाएंगे ना, आपकी सब्ज़ी उतनी ही बढ़िया बनने वाली है। तो चार पाँच मिनट के बाद ये देखिए लहसुन प्याज का कलर चेंज हो गया है, ये हल्के से गोल्डन हो गए हैं। तो हमें इसी तरह से इनको पकाना था, बहुत ज़्यादा जलाना भी नहीं है। अब हम डालेंगे सूखे मसाले, जिसमें दो बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि हमारे छोले में कलर आएगा। दो चम्मच नॉर्मल मिर्च और तीन चम्मच भर के डाला है मैंने धनिया, जो हमारी ग्रेवी को थिक करेगा। साथ ही में हल्दी और घर वाला गरम मसाला आधा चम्मच, ये तेज़ होता है इसलिए मैंने आधा चम्मच डाला है। फिर हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है दो तीन बार, और जितना बढ़िया आप इसको पकाएंगे ना, आपका ग्रेवी बढ़िया बनेगी और जो हमारे मसाले बढ़िया से फूल जाएंगे। तो दो तीन बार पानी डालकर आप इसको बढ़िया ग्रेवी को फूलने तक पकाएंगे। आप बस ध्यान यही रखना है कि आपको बढ़िया धीमी आंच पर आराम से इसको पकाना है। फिर देखिए आपके छोले का टेस्ट होगा एक नेक्स्ट लेवल का। बस अभी हमारा जो मसाला है वो बढ़िया से फूल गया है। अभी हम क्या करेंगे, जो टमाटर वाला जो हमने पेस्ट बनाया था बस उसको इसमें डालेंगे और इसको बढ़िया से सिकने देंगे फिर से दो से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि जो हमारे कम टमाटर और मूंगफली दाने का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा और हमारी सब्ज़ी में आएगा बहुत ही बढ़िया वाला टेस्ट। तो बस आप इसको हिलाते रहिए और आराम से इसको हमें भुनने देना है दो तीन मिनट के बाद। और उसके बाद ये देखिए जैसे ही हमारा मसाला बढ़िया से भुन जाएगा, अभी हमें क्या करना है, जो हमने आलू उबाले थे छोले के साथ उनको छील करके इसमें मैश करके डाल देंगे एक दो आलू। इससे क्या होगा, हमारे जब जो छोले बनेंगे तो कभी-कभी होता है ना पानी अलग जाता है, छोले अलग जाता है, तो ऐसा नहीं होगा। हमारे छोले की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट होगी, गाढ़ी गाढ़ी होगी और भटूरे के साथ खाने में आपको छोले बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। तो बस आलू डाल देंगे और इसको बढ़िया से मैश कर देंगे। अभी जैसे ही हमारे आलू मैश हो जाएंगे, हमें क्या करना है, आधा कटोरी छोले हम इसमें से बचा लेंगे जिसको हम बाद में यूज़ करेंगे। पहले जो हमारे बाकी छोले हैं पानी के साथ ही हम इसमें डाल देंगे। अभी आता है मेन काम, जो कि हलवाई और होटल में यूज़ करते हैं। वो क्या करते हैं, छोलों को डाल करके आपको बढ़िया से इसको मैश करना है और गोल गोल घुमाते हुए, गोल गोल घुमाते हुए ग्रेवी में छोलों को थोड़ा सा घोल देना है। कभी-कभी होता है सेगे सेगे छोले जो दिखते हैं ना, वो मज़ा नहीं आता है होटल वाला। तो उसके लिए क्या करना है, आपको इसको इस तरह से मिक्स करना है जिससे कि कुछ छोले जो हैं वो ग्रेवी में मैश हो जाएंगे और उसका जो छोलों का टेस्ट है ग्रेवी में बहुत बढ़िया तरीके से आएगा। तो बस इस तरह से गोल गोल घुमाते रहिए और बढ़िया से इसको मैश कर दीजिए। अभी हमें क्या करना है, जो छोले हमने बचाए थे उसको मैश करके डाल देंगे।
इससे हमारी जो ग्रेवी में बहुत बढ़िया सी थिकनेस आएगी और हमारा जो पानी डालेंगे वो अलग-अलग नहीं भगेगा और हमारे छोले बनेंगे जुड़े जुड़े और बढ़िया से थिक। अभी बस ये देखिए कितनी अच्छी थिकनेस आ गई है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। ये तो बहुत ज़रूरी है छोले को टेस्ट बन, टेस्टी बनाने के लिए। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से डालिए। अब आती है बारी इसमें पानी डालने की। तो देखिए छोले क्या होता है, अभी गर्म रहते हैं जब तो थिक रहते हैं, और जब जब ठंडे होते हैं तो और भी ज़्यादा थिक हो जाते हैं। तो अभी हमें इसमें डालना है पानी। पानी आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं, आपको कितना पतला रखना है, कितने गाढ़े रखने हैं। तो अभी ये देखिए मैंने इस तरह की कंसिस्टेंसी रखी है, पर ये जब ठंडे होंगे ना तो थोड़े से और थिक हो जाएंगे। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल करके इसको उबालूंगी। जब तक हमारे छोले उबल रहे हैं हम हमारा डो देख लेते हैं। ये मैंने डो को 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट पर रखा था। तो देखिए अभी ये कितने अच्छे से जुड़ गया है। अभी हम क्या करने वाले हैं, इसके लोइयाँ तोड़ने वाले हैं और उसको भी हमें 15 से 20 मिनट के लिए बढ़िया से ढकना है। तो आप इस तरह से पेड़ा तोड़ लीजिए और इस तरह से गोल गोल घुमा करके बढ़िया सी लोइयाँ बना लेंगे। इनको बनाने में बस थोड़ा सा टाइम तो लगता है, पर जब इनको खाते हैं ना तो वो टाइम का तो ध्यान ही नहीं रहता है, क्योंकि ये लगते हैं इतने ही टेस्टी। तो बस इस तरीके से आप पेड़े लेंगे और बढ़िया से इनको गोल गोल घुमा करके तोड़ लीजिए। आप चाहें तो जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उस तरह से भी लोइयाँ बना सकते हैं। और बस इनके पेड़े बना करके हमें इनको 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट पर ढक करके रख देंगे, जब तक कि हमारे छोले भी अच्छे से उबल जाएंगे। तो मैंने इनको रेस्ट पर रख दिया है और ये देखिए हमारे छोले भी अब बढ़िया से उबल गए हैं और इसकी कंसिस्टेंसी अभी इतनी है। जब ये ठंडे होंगे तो थोड़े और थिक हो जाएंगे। ऊपर से हमें डाल देना है छोले मसाला, 2 मिनट उबालेंगे और बस अभी हम इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि हमारे छोले बन गए हैं। तो अब देखिए छोले उबल गए हैं तो हम बस अब भटूरे और बना लेते हैं। उसके लिए मैं एक पेड़ा ले लूँगी, लोई ले लूँगी। हमें इसको आटा नहीं लगाना है, हम तेल लगाएंगे और तेल लगा करके हमको इसको बढ़िया से बीन लेना है। हमें इसको ना ही बहुत मोटा रखना है और ना ही बहुत पतला रखेंगे, मीडियम साइज़ का हम इसको रखेंगे और अच्छे से बेल लेना है। भटूरे में मेन बात एक और होती है इसको तलने की, उसके लिए तेल का टेम्परेचर बहुत ज़रूरी है। तो तेल जब एकदम धुआंधार हो जाएगा तब हम इसको डालेंगे। आप ठंडे तेल में इसको नहीं डालेंगे, नहीं तो आपके भटूरे बिल्कुल गोल नहीं बनेंगे, फूलेंगे नहीं। तो बढ़िया जब तेल बहुत धुआं निकलने जाए तब आप इसको डालिए और जैसे ही हमारा भटूरा आधा फूले इसको पलट दीजिए और ऊपर से भर भर के ऑयल डाल दीजिए। फिर देखिए आपके भटूरे बनेंगे एकदम बलून की तरह गोल गुब्बारे। बस इस तरह से ऊपर से ऑयल डालेंगे तो देखिए हमारा भटूरा कितना बढ़िया से बन गया है। तो चलिए हम एक और काम कर लेते हैं। जैसे ही हमारे छोले बन जाएंगे उसमें हम तेल गरम करके कश्मीरी मिर्च और थोड़ी सी कसूरी मेथी का ऊपर से लगा देंगे तड़का। तो देखिए बन कर के तैयार है हमारे फूले फूले टेस्टी chole bhature. आप इसको ज़रूर से बना करके देखिएगा, खाइएगा और खिलाइएगा।
और देखिए ये छोले कितने टेस्टी बने हैं ना। और आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और आप कमेंट करके मेरे को ज़रूर से बताइएगा और बना करके देखिएगा कि आपके छोले कैसे बने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।